हुआ हाई फ्रेंट्स एक बार फिर सागत हमारे चानल पर फ्रेंट्स अभी जो है एससे सीप्यों का जो 2017 में हुआ था एक साथ 2017 से लेकर साथ 2017 तक जो एक्जाम कंडेक्ट हुआ था आल इंडिया में इसके रिजल्ट आ चुका है तो इसकी बारे में पूरा भी कितना कट आफ हुआ क्या है इसके बारे में पूरा इंफर्मेशन इस यूडियो के साथ में आपको देने वाला है चलिए आगे बढ़ते हैं इस यूडियो की कि इसकी कट आफ अगर हम लोग देखा जाएगा तो मेल कैंडेट्स के सबसे पहले तो बहुत ज्यादा हुआ आज तक जो है इतना ज्यादा कभी नहीं हुआ था कि मेल कैंडेट्स की सबसे पहले अन्रिजर्ड कैंडेट्स का देखते हैं एक सो सत्रा पाइंट टूफैव है इसकी बाद में वो भी सी का देखते हैं वन नाट टू और एसी का जो है 90.25 और एस्टी के लिए 90 मार्क्स जो है कट आफ निकला हुआ है और एक सर्विसमें के लिए 43 है तो टोटल जो है 46,864 कैंडेट्स जो है सेलेक्ट हुआ है और अभी देखते ह है फिमेल कैंडेट्स का फिमेल कैंडेट्स की भी वह यह आल है पहले इतना कट आफ कभी नहीं गया था तो सबसे पहले अन्रिजरूड कैंडेट्स की हम लोग देखेंगे है 112.50 और OBC कैंडेट्स के लिए 97.75 और SC के लिए 84.75 और ST के लिए 81 माक्स जो है कट आफ निकला है तो टोटल कैंडेट्स जो है 5441 लेडिस जो है फिमेल कैंडेट्स जो है सेलेक्ट हुआ है तो इसकी बाद में जो प्रॉसेस है अभी फिसकल होगा तो फिसकल का डेट और रेटन का डेट भी दिया हुआ है उसके आगे में देखते हैं जैसे कि इसमें दिया है पेपर टू कब एक्जाम होगा कि पंदरा 12.200.59 डिसंबर में एक्जाम होगा इससे पहले जो है पीटी होगा और यह सेप्टमबर में चलो हो जाएगा बता रहा है देखते हैं जो भी बंदा जो है कट आफ में आया हुआ है तो वो जरूर से जरूर जो है फिजिकल और इंग्लिश पेपर टू के लिए बढ़िया से पढ़ाई कीजिए और तयारी भी अच्छे से कीजिए दिस्रिप्शन में दिया हूँ, कुछ लिंक्स दिया हूँ, जिससे आप इंग्लिश पूक्स अच्चे से अच्छा पूक्स करीज सके और प्रैक्टिस कर सके किस्दू कहीं इस वीडियो की माद़ें से आपको कुछ समझगा होगा, जल्दी से जल्दी आप ससी येजिंट में झाल